कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल के ऊपर। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group और Telegram का लिंक दिया गया है, किसी को भी हमारे साथ जुड़ना हो तो वो क्लिक लिंक के ऊपर क्लिक करते ही आप हमारे साथ जुड़ जाओगे। यहाँ पर जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ वही एनालिसिस सिखा भी रहा हूँ, उसका डेमो लेक्चर का वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा, बहुत ही अच्छा फ़ायदा होगा आपको। सो, ASHOK LAYLAND का चार्ट का स्ट्रक्चर देखता हूँ, मल्टी मल्टी बैगर एडवाइस ये साबित हुआ है दोस्तों। ASHOK LAYLAND के ऊपर आपको 75 76 के आसपास बाय करने का सजेशन दिया था। सो आप यहाँ पर देख रहे हो almost one bagger, almost one bagger ये एडवाइस साबित हुई है। सो, अभी भी चार्ट का स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करता हूं तो बहुत ही फैंटास्टिक चार्ट का स्ट्रक्चर है और वीकली चार्ट जिस तरह से मुझे दिखाई दे रहा है, यहाँ से हायर लेवल आना तय है और 162 तक आसानी से ASHOK LAYLAND का चार्ट हमें आने वाले दिनों में दिखाई दे सकता है। तो 162, 165 तक ASHOK LAYLAND आने वाले दिनों में जरूर से हमें देखने को मिल सकता है। सो फ्रेश लॉन्ग पोजीशन अगर किसी को भी बनाना है तो मेरे हिसाब से 140 से लेके 136, 140 से लेके 136 के बीच में किसी को भी लॉन्ग पोजीशन बनाना हो तो जरूर से बना सकता है। मैं दूसरे टाइम फ्रेम पे भी देख लेता हूं तो यहाँ पर भी सेम लेवल्स मुझे दिखाई दे रहे हैं। सो 140 से लेके 136 के बीच में किसी को भी लॉन्ग पोजीशन बनाना है तो आप जरूर से लॉन्ग पोजीशन बना सकते हो। और क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना है, वो है 134 रुपीज का। So ASHOK LAYLAND every decline is buying opportunity और आने वाले दिनों में 165 तक आपको आने वाले दिनों में ये लेवल्स दिखाई दे सकते हैं। सो गलती से भी शॉर्ट मत कीजिएगा, शॉर्ट करोगे तो फंस जाओगे क्योंकि डायरेक्शन ऊपर की साइड है और आप रॉन्ग डायरेक्शन में काम करोगे तो फंस जाओगे, बहुत ही बुरी तरह से फंसोगे। सो मैंने जिस तरह से बताया है उसी तरह से अगर एंट्री देखने को मिलता है तो आप जरूर से लीजिए और जिन लोगों ने ऑलरेडी बाय किया है वो होल्ड करके रखिए। 165 तक ये स्टॉक्स आसानी से आपको आने वाले दिनों में दिखाई दे सकता है दोस्तों।
आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। गाइस, अगर मेरा एडवाइस आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आपका भी कोई क्वेरी है तो लाइव सेशन में आके आप ज़रूर मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हो। और सीखिए, सीखने के बाद काम कीजिए। डेम मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए। Good bye friends, take care, bye bye.